नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र में एक नया Topic और जुड़ा था इसमें, जिसका नाम है तर्क। तो एक आसान सा Topic है, कोई इसमें इतना ज्यादा कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा चीजें हो या कोई समझ में नहीं आए इस तरह का पॉइंट हो, बहुत ही इजी सा है। नया जुड़ा है तो दो चार पॉइंट हैं वो आपको इसमें ध्यान में रखने हैं। तो इसके जो दूसरे नाम भी हैं वो आप ध्यान में रखिएगा। तर्क को ही दूसरा नाम लिखा भी आ सकता है और Reasoning भी कहते हैं, Argument भी कहते हैं, तर्क और तर्कणा, ये सब एक ही नाम है, पर्यायवाची नाम है। तो कोई भी नाम इंग्लिश में आ सकता है, तो इसमें कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा वो थोड़ा दो तीन पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। एक तो सबसे पहला तो तर्क क्या होता है, यह आपसे पूछ सकता है कि तर्क से यहां क्या अर्थ लिया गया है। तो एक तो वो चीज आपको ध्यान में रखनी है कि तर्क क्या होता है, इसमें मेन पॉइंट क्या क्या है। इसके बाद में हम बात करते हैं दूसरा पॉइंट कि तर्क के प्रकार कौन कौन से हैं। तो हमें मुख्य रूप से चार प्रकार जो हैं वो पढ़ने हैं, वो चार प्रकार ही इसमें आते हैं। इसके बाद तर्क के सोपान कौन कौन से हैं, जो स्टेप स्टेप बाय स्टेप, और लास्ट में शिक्षा के क्षेत्र में जो है वो इसका क्या योगदान है, वो चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो इसमें सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण है वो है प्रकार वाला। तर्क के जो प्रकार हैं वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर तर्क से जुड़ा हुआ आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो 90% तो चांस ये है कि वो इसके प्रकार में से आएगा। चार प्रकार हैं, निगमनात्मक, आगमनात्मक, आलोचनात्मक और सादृश्यवाची। तो ये चार प्रकार हैं, इन्हीं में से कोई एग्जाम्पल या उदाहरण देख करके आपसे वो तर्क का क्वेश्चन पूछ सकता है। बाकी 10% में सोपान भी पूछ सकता है या इसका क्या योगदान है शिक्षा में, ये सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। और या फिर जैसे मान लीजिए तर्क क्या होता है तो वो आपसे पूछ सकता है। 90% किस चीज में से आएगा, प्रकार में से। तो अब हम पढ़ते हैं इसको। यह एक प्रकार का वास्तविक चिंतन है, यानी चिंतन, देखिए अगर आपने Topic पढ़ा है, ये एक साथ ही जोड़े गए हैं Topic जो है, चिंतन ये तो था ही ऑलरेडी पहले ही था, चिंतन तो कोई नया Topic नहीं जुड़ा है, कल्पना, तर्क। तो अब इनमें मेन मेन क्या डिफरेंस है, क्या है क्या नहीं है। चिंतन आपने पढ़ा हुआ होगा, ऐसा तो नहीं है कि पढ़ा नहीं होगा, जो चिंतन का Topic पढ़ा होगा, कल्पना है और ये भी आपको पढ़ा चुके हैं। अब आता है तर्क। तो तर्क जो है वो क्या है, वो एक प्रकार का वास्तविक चिंतन ही है, रियलिस्टिक थिंकिंग। व्यक्ति तर्कणा के माध्यम से अपने चिंतन को क्रमबद्ध बनाता है, सिस्टमेटिक जो है वो बनाता है, सीक्वेंस, और एक निश्चित निष्कर्ष पर तर्क वितर्क के आधार पर पहुंचता है। यानी मेन बात वही है कि जो एक समस्या का समाधान तो वो किस तरह से किया जाएगा, तो उसका एक महत्वपूर्ण जो है वो होता है तर्क। तर्क के आधार पर हमारे सामने मान लीजिए कोई समस्या है, इसीलिए देखिए चिंतन एक वास्तविक चिंतन, चिंतन का एक महत्वपूर्ण पार्ट कह लीजिए, या सही मायने में जो चिंतन है वो क्या है, वो तर्क ही है। चिंतन क्या होता है? किसी समस्या के समाधान तक पहुंचना, कि कोई समस्या है और उसका हमें समाधान तक पहुंचना है। तो उसी प्रकार से तर्क की एक प्रकार का यह वास्तविक चिंतन है। तो व्यक्ति तर्कणा के माध्यम से अपने चिंतन को क्रमबद्ध बनाता है और एक निश्चित निष्कर्ष पर तर्क वितर्क के आधार पर पहुंचता है, स्टेप बाय स्टेप। तो इसके कौन से चरण है वो आगे और ज्यादा ये डिटेल में पॉइंट हैं सब। तो इसमें मुख्य रूप से यही चीज ध्यान में रखनी है कि कोई समस्या है, उस समस्या के समाधान के लिए क्रमबद्ध रूप से और एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचना, किस आधार पर? तर्क वितर्क के आधार पर। तो जो रेबर है, रेबर ने तर्कणा के दो अर्थ बताए हैं। एक तो है कि सामान्य अर्थ में तर्कणा एक प्रकार का चिंतन है जिसकी प्रक्रिया तार्किक और संगत होती है, किसी भी चीज के गुण दोष दोनों को देखते हुए। और संगत का मतलब होता है उस समस्या से जुड़ा हुआ। जैसे मैंने आपको इससे पहले एक टॉपिक पढ़ाया था कल्पना, तो इसकी विशेषता जो मुख्य रूप से बताई थी कल्पना की, कोई समस्या कोई जरूर नहीं है, व्यक्ति कुछ भी सोच सकता है, कुछ भी विचार कर सकता है, वो चीज है कल्पना। लेकिन यहां जो तर्क है वो जो भी आपकी समस्या है पर्टिकुलर, उस समस्या से जुड़ा हुआ जो है वो आपके दिमाग में थॉट या विचार। तो तर्कणा क्या है? यह भी एक मानसिक प्रक्रिया है। ये सिंपल से पॉइंट होते हैं, ये आपके ध्यान में होने चाहिए। जैसे चिंतन है मानसिक प्रक्रिया है, तर्क मानसिक प्रक्रिया है, कल्पना एक मानसिक प्रक्रिया है। तो पहला जो है ये ध्यान में रखिएगा रेबर का। देखिए इस तरह से कोई आपके नहीं पूछेगा कि वो पूरा इतना लंबा चौड़ा लिख के और फिर बताएगा कि पूछेगा कि बताओ ये परिभाषा किसने दी है, ऐसा आने की कोई संभावना नहीं है इसमें, इस वाले बिंदु में। लेकिन ये रेबर ने कहा है तो थोड़ा सा ये चीज आपको और समझने में सहायता करेगी कि आखिर तर्क क्या है। सिंपल सी भाषा में तो तर्क वही है कि किसी विषय के पक्ष में तर्क वितर्क करते हुए और अपनी समस्या का समाधान करना, अपने लक्ष्य तक पहुंचना। अब ये भाषागत रूप में इन्होंने कहा, जैसे सामान्य अर्थ में तो यह है कि एक प्रकार का चिंतन है और विशेष अर्थ में समस्या समाधान व्यवहार है, जहां अच्छी तरह से निर्मित पराकल्पनाओं की क्रमबद्ध रूप से जांच की जाती है। जो भी आपकी समस्या है उस समस्या के बारे में जो आप अनुमान लगाते हैं, जो आप विचार करते हैं, जो सोचते हैं, तो वो पराकल्पनाएं की क्रमबद्ध रूप से जांच की जाती है तथा समाधान तार्किक ढंग से निगमित किया जाता है। अब ये भारी भरकम शब्द हैं, ये इसमें है कुछ भी नहीं। ये निगमित मतलब एक प्रकार से अंतिम रूप से जो एक निष्कर्ष निकाला जाता है, उसी तरह से आप इसको समझिएगा। ये वर्ड टू वर्ड लिखना इसमें इसलिए जरूरी है क्योंकि रेबर की यही एज it is जो है यही है।
तो आपको यह मेन पता होना चाहिए कि रेबर ने क्या कहा है। तो यह आप ध्यान में रखिएगा कि सामान्य अर्थ में तर्कणा एक प्रकार का चिंतन है। सिंपल अर्थों में कहें तो कोई अगर आपसे पूछे सिंपल अर्थों में कि क्या है तर्कणा, कि भाई एक प्रकार का चिंतन है, मानसिक चिंतन, मानसिक प्रक्रिया, जिसकी प्रक्रिया तार्किक रूप से होती है, यानी लॉजिकली। ऐसा नहीं है कि कुछ भी सोचना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता है, तार्किक रूप से। और संगत, संगत का मतलब यहां क्या है, जो आपकी समस्या है उससे जुड़ा हुआ तर्क। ऐसा, ऐसा नहीं है कि मर्जी है कुछ भी सोचना शुरू कर दिया। और विशिष्ट अर्थों में तो थोड़ा सा भाषा इनकी और हैवी हो गई। समस्या समाधान व्यवहार है, जहां अच्छी तरह से निर्मित पराकल्पनाओं की क्रमबद्ध रूप से जांच की जाती है और समाधान तार्किक ढंग से निगमित किया जाता है। इतनी सी बात है। अब यह कहना क्या कि इसका, इसको आसान भाषा में हम क्या कह सकते हैं, यानी तर्कणा में व्यक्ति किसी घटना या विषय के पक्ष तथा विपक्ष में तर्क करते हुए एक परिणाम पर पहुंचता है। यह है जो रेबर की परिभाषा है उसका सार। वो सामान्य अर्थों में, विशिष्ट अर्थों में सार यह है कि किसी घटना या विषय के पक्ष और विपक्ष में तर्क करते हुए एक परिणाम पर पहुंचना। जैसे मान लीजिए आपके सामने भी कोई भी समस्या आ सकती है, उसमें आप कई बार सोचते हो ऐसे हो सकता है या इसको ऐसे करें तो अच्छा, ऐसे करें तो इसका सॉल्यूशन ऐसे भी हो सकता है या ऐसे करें तो, तो इस प्रकार से वो चीज है वही क्या है, तर्क है। अब जैसे उदाहरण इसमें ये एग्जाम में भी आता है और लोकप्रिय उदाहरण माना जाता है छात्र द्वारा टेबल लैंप से पढ़ने वाला उदाहरण। क्या है ये कि जैसे मान लीजिए एक विद्यार्थी है और ये कोई विद्यार्थी है और ये विद्यार्थी अपने रूम में पढ़ाई कर रहा है टेबल लैंप की रोशनी में। अचानक रोशनी बुझ गई, चली गई रोशनी। अब उसके सामने यह समस्या हो गई कि वो पढ़ाई कैसे करे क्योंकि लाइट तो जा चुकी है। तो अब वो अपने दिमाग में, अपने मन में कई तरह से तर्क करते हुए चिंतन करेगा और उसके दिमाग में कई चीजें आएगी, जैसे कि हो सकता है कि जो तार है, जो आपका वो होता है फ्यूज तार, उसमें कोई दिक्कत हो गई हो, फ्यूज तार जो है वो जल गया हो, या उसके माइंड में यह भी चीज आ सकती है कि जो बल्ब है उसी में दिक्कत हो, वो खराब हो गया हो। ये अलग-अलग उसके माइंड में आ सकती है कि आखिर लाइट जो गई है ये क्यों गई है। और वो बल्ब की जांच करता है, देखता है कि बल्ब ठीक है तो उसको लगेगा कि ये भी ठीक है, फ्यूज तार भी सही है, तो हो सकता है जो स्विच है वो दिक्कत हो, स्विच में खराब हो। घर के बाकी जो रूम है उनमें लाइट आ रही है, इसमें नहीं आ रही, तो फिर हो सकता है कि और इसमें कोई समस्या हो, होल्डर में खराबी हो सकती है। तो देखिए वो कितना अलग है, उसके सामने समस्या आ गई कि लाइट चली गई। अब वो उसके समाधान के लिए अलग-अलग तरीके से सोच रहा है कि ये अच्छा ये दिक्कत हो सकती है, एक दिक्कत नहीं हुई तो फिर और देखेगा, अच्छा इस तरह से ये वाली दिक्कत तो नहीं है, ये वाली समस्या तो नहीं है। ये लोकप्रिय उदाहरण है, ये आप ध्यान में रखिएगा, ये कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है और जो मानक पुस्तकों के अंदर ये मुख्य रूप से ये उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है।
तो और इससे मिलता जुलता कोई भी उदाहरण आ सकता है, इस उदाहरण को आप अच्छे से समझ लिए फिर कोई भी इसमें आ, आ सकता है। तो छात्र जो है इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप, ये नहीं तो ये, इस तरीके से करते करते और लास्ट में अपनी समस्या का समाधान कर लेता है। तो अब इसमें चिंतन जो है, ये जो तर्क है, इसमें मुख्य रूप से तीन बिंदु हैं। ये तीन बिंदु समझ लीजिए तर्क का सार है कि तर्क क्या होता है। पहला तो ये कि तर्क चिंतन की एक प्रक्रिया है, ये तो आप समझ गए। चिंतन अगर आपने पढ़ा है, देखिए इसलिए ये चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई है। चिंतन आपके समझ में, और चिंतन बहुत आसान टॉपिक है, यूट्यूब पे भी मैंने आपको पढ़ा रखा है, जो कोर्स लिया है साइकोलॉजी का विद्यार्थी ने उसमें भी आपको पूरा बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है इसको, एक एक चीज को। तो चिंतन आपने समझ रखा होगा कि चिंतन क्या होता है। तो तर्कणा जो है ये क्या है, चिंतन की ही एक प्रक्रिया है। चिंतन के अंदर भी वही समस्या का आप समाधान करते हो, तो चिंतन की ही एक प्रक्रिया है। चिंतन में होगा क्या, समस्या का समाधान करोगे कैसे, इसी के माध्यम से, तर्क के माध्यम से। तर्क, तर्कणा, Reasoning, Argument, जो समझे आप समझो इसको। दूसरी बात, तर्कणा में एक क्रमबद्धता पाई जाती है, क्योंकि आपको समस्या का समाधान करना है तो आप सिस्टमेटिक ढंग से सोचते हो कि अच्छा भाई ये हो सकता है, ये वाली चीज अच्छा इसमें नहीं सफल हुई, अच्छा हम इस तरीके से विचार कर सकते हैं, हम इस तरीके से अप्लाई करके देख सकते हैं। और तीसरा है तर्क में व्यक्ति पक्ष विपक्ष में जो है वो तर्क करते हुए एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचता है। तो तर्कणा जो है इसमें व्यक्ति पक्ष विपक्ष में तर्क करते हुए कि ये भी हो सकता है या हो सकता है ये चीज नहीं भी हो, तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, पक्ष विपक्ष में तर्क करते हुए अपना एक अंत में निष्कर्ष पर पहुंचता है। तो शुरुआत कहां से हुई, किसी समस्या के समाधान से, आ, कोई भी समस्या से। जब हम इसमें पढ़ेंगे कि जो तर्क के स्टेप क्या होते हैं, चरण, तो उसमें सबसे पहला समाधान ही आएगा और लास्ट में फिर हमारा जो निष्कर्ष होगा, हल होगा, वो आएगा। तो ये हो गया आपका। इसके बाद आता है तर्कणा के प्रकार। जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि तर्क से, तर्कणा से संबंधित कोई भी क्वेश्चन अगर आएगा तो 90% चांस ये है कि वो इसमें से आएगा, टाइप्स में से, कि जो तर्कणा के प्रकार क्या होते हैं। तो सबसे पहला है निगमनात्मक तर्कणा, दूसरा है आगमनात्मक तर्कणा, तीसरा है आलोचनात्मक तर्कणा और फोर्थ है सादृश्यवाची तर्कणा। तो ये बहुत ही सिंपल सा है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि ये कोई भारी भरकम या मुश्किल काम हो, बहुत ही आसान सा है, बहुत ही ज्यादा ही आसान है। क्या है, सबसे पहला है निगमनात्मक तर्कणा। अब क्या होता है निगमनात्मक तर्कणा में, जिसमें व्यक्ति पहले से ज्ञात नियमों और तथ्यों के आधार पर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचने की कोशिश करता है। या इसको सरल भाषा में देखिएगा, आपने पहले अगर वीडियो आप हमेशा से देखते रहे हैं तो कई जगह मैंने निगमन और आगमन का जिक्र किया होगा, आगमनात्मक, निगमनात्मक। आगमनात्मक में मैंने आपको बताया होगा इसमें विशेष से हम सामान्य की ओर जाते हैं और जो निगमनात्मक होता है, इसके अंदर हम सामान्य से विशेष की ओर जाते हैं, जबकि आगमन में हम विशेष से सामान्य होता है, निगमन में सामान्य से विशेष होता है। सामान्य से विशेष का मतलब कोई एक सामान्य जनरल बात हो, जैसे सभी मनुष्य मरणशील हैं, ये एक सामान्य बात है, सारी दुनिया जानती है और ये प्रूव है अपने आप में कि हाँ सभी मनुष्य मरणशील हैं। तो इससे फिर आगे हम विशेष की ओर जाते हैं। विशेष का मतलब पर्टिकुलर अलग-अलग नाम पे कोई भी, जैसे राम मरणशील है, श्याम मरणशील है। देखिए फिलोसॉफी जब आप पढ़ते हैं दर्शन शास्त्र के अंदर, ये एक जब फिलोसॉफी मैं आपको पढ़ाता हूं आरपीएससी सेकंड ग्रेड के अंदर जो सेकंड पेपर आता है एसएसटी का, तो एसएसटी वाले में जो आठ एक सब्जेक्ट है आपके, आठ नौ सब्जेक्ट, उसमें एक फिलोसॉफी भी आता है दर्शन शास्त्र। वहां कई फेमस उदाहरण, ये वाला जो निगमनात्मक और आगमनात्मक वहां भी आता है। वहां एक टॉपिक आता है रेने डेकार्ते का, रेने डेकार्ते का एक टॉपिक आता है, बहुत महत्वपूर्ण है। उस डेकार्ते वाले में जब आप पढ़ते हो तो उसमें कई जगह कई नाम आते हैं, जैसे इसी तरह के आगमन और निगमनात्मक तर्क की हम बात करते हैं, और वहां पर कई उदाहरण फेमस उदाहरण है दर्शन शास्त्र के, कि जैसे राम मरणशील है, श्याम मरणशील है, सीता मरणशील है, गीता मरणशील है। अब किसी का नाम राम श्याम सीता गीता हो तो ऐसे मत सोचना, ये फेमस उदाहरण है जो पुस्तकों में लिखे हुए हैं, तो इसलिए ये नाम लिए जाते हैं। आपको लगे कि कहीं मेरा नाम ऐसे आ गया, नहीं, ये फेमस उदाहरण है। और एक नाम आता है सुकरात का, सुकरात मरणशील है, राम मरणशील है, श्याम मरणशील है। फिर इससे यह साबित होता है कि हाँ सभी मनुष्य मरणशील हैं। तो वो एक, चलो वहां की बात अलग है वो। यहां हम नॉर्मली जो समझ रहे हैं वही निगमनात्मक वाला तर्क है, सामान्य से विशेष। तो पहले से ज्ञात नियम और तथ्यों के आधार पर क्या है कि सभी मनुष्य मरणशील है, ये एक उदाहरण समझाया मैंने आपको। तो आगे विशेष की ओर हम गए कि मोहन एक मनुष्य है, यहां कोई भी नाम हो सकता है, तो हम निष्कर्ष ये निकाल सकते हैं कि जो मोहन है वो भी क्या है, मरणशील है। सभी मनुष्य मरणशील हैं, मोहन एक मनुष्य है, इसलिए मोहन मरणशील है। यह है निगमनात्मक तर्क। और भी कई उदाहरण हैं, जैसे दर्शन शास्त्र के अंदर एक बड़ा फेमस उदाहरण आता है कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है। तो फिर आगे हम कहते हैं कि चूंकि पहाड़ पर धुआं है इसलिए हम कहते हैं कि पहाड़ पर आग है। जैसे यहां जैसे सभी मनुष्य मरणशील हैं, इसकी जगह हम एक यूनिवर्सल बात यह लिख सकते हैं कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है। अब किसी बिल्डिंग के पीछे मान लीजिए आप यहां कहीं बैठे हैं, जयपुर में मान लीजिए कहीं बैठे हैं, यहां से पांच किलोमीटर दूर कहीं दूर से आपको धुएं के गुबार दिखाई दे रहे हैं और काला काला धुआं ही धुआं दिखाई दे रहा है, तो आप क्या समझोगे वहां पे क्या हो रही है, बारिश हो रही है या लोग वहां नाच रहे हैं? नहीं, आप कहोगे निश्चित रूप से वहां क्या लगी हुई है, आग लगी हुई है। आग आपको नजर नहीं आ रही है, आपको केवल क्या नजर आ रहा है, धुआं। लेकिन आपने चूंकि हमेशा से यह प्रूफ रहा है कि जहां जहां आग जब जब दिखी है तो निश्चित रूप, जहां जहां धुआं दिखा है तो निश्चित रूप से वहां आग ही लगी होगी।
तो ये एक यूनिवर्सल चीज है। किस आधार पर? भाई पहले से लोगों ने सैकड़ों सालों तक देखते रहे, हमेशा से देखा हाँ भाई जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, तो ये ये बना दिया कि हाँ जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है। चूंकि हमें पहाड़ पर क्या दिखाई दे रहा है? धुआं, तो अब हम क्या कह सकते हैं कि पहाड़ पर भी क्या है? आग है। तो यह होता है निगमनात्मक तर्कणा। हालांकि इतना लंबा चौड़ा ऐसे जैसे मैं आपको समझा रहा हूं इतना नहीं आएगा, सिंपल सा यही पूछेगा कि बताइएगा ज्ञात नियमों और तथ्यों के आधार पर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचने की कोशिश करना कौन सी तर्कणा है? निगमनात्मक। दूसरी चीज इस तरह का उदाहरण दे सकता है। तीसरी चीज वो ये लिख सकता है सामान्य से विशेष या विशिष्ट, सामान्य से विशिष्ट या विशेष। इस तरफ जब हम जाते हैं तो ये कौन सा है? निगमनात्मक तर्क। और आगमन में इसका उल्टा हो जाएगा, आगमन में हो जाएगा विशेष से सामान्य, विशिष्ट से सामान्य। अब दूसरा है आगमनात्मक तर्कणा। तो इसमें व्यक्ति दिए गए तथ्यों में अपनी ओर से नया तथ्य जोड़कर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचता है। यानी जो भी तथ्य आपके सामने दिए गए हैं उसमें अपनी ओर से कोई नया तथ्य आपको जोड़ना ही पड़ेगा, उसके बाद आप एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचेंगे। तो इस तरह की जो तर्कणा होती है इसमें मुख्य रूप से कौन लोग इसका प्रयोग करते हैं? जो सृजनात्मक चिंतक होते हैं, क्योंकि आपको नई चीज जोड़नी पड़ेगी, नई चीज आपको क्रिएट करनी पड़ेगी। तो इस तरह की जो तर्कणा है वो क्या कहलाती है? वो सृजनात्मक चिंतक जो है करते हैं। ज्यादातर जो सृजनात्मक चिंतक होते हैं वो इस तरह की तर्कणा का प्रयोग करते हैं। क्या है इसमें? जो भी तथ्य आपको दिए गए हैं उसमें अपनी ओर से नया तथ्य जोड़कर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचना, अपनी तरफ से एक नया तथ्य जोड़ना। तो ये वाला तर्क जो है ये कौन सा कहलाएगा? आगमनात्मक तर्क या आगमनात्मक तर्कणा कहलाता है। तो इस पॉइंट का आप ध्यान में रखिएगा। और आगमनात्मक तर्क के बारे में जो एक मनोवैज्ञानिक हैं, आप रुक लिख सकते हैं इनको, नाम जो है इसको इंग्लिश में लिखते हैं इस प्रकार से, तो ये हिंदी में रुक ही लिखा हुआ है। उन्होंने आगमनात्मक चिंतन के लिए एक पॉइंट भी बोला है। क्या बोला है कि आगमनात्मक चिंतक जो है, जो चिंतन है या तर्क जो है, इसमें चिंतक अपनी कल्पना के आधार पर कुछ ऐसी नई चीजों को जोड़ता है। वही हमने बोला नया तथ्य जोड़कर, तो जो प्रस्तुत आंकड़ों से सीधे ज्ञात नहीं की जा सकती थी। तो वही वैसे ये मेन पॉइंट यही है कि उसमें अपनी ओर से कोई नई चीज जोड़ेगा ताकि समस्या का समाधान हो सके। तो ये पॉइंट आप इसमें ध्यान में रखिएगा।
इसके बाद आता है आलोचनात्मक तर्कणा। क्या होता है? इसमें व्यक्ति किसी वस्तु या घटना के बारे में सोचते समय या किसी समस्या का समाधान करते समय प्रत्येक उपाय के गुण व दोष को परखता है, उसके बाद ही अंतिम निर्णय लेता है। यानी वो हूबहू जो है उस चीज को स्वीकार नहीं करता, वो पहले उसके गुण देखेगा, उसके दोष क्या है, और यह परख होने के बाद में ही वो किसी निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचता है। तो इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। आलोचना जो है क्या है इसमें, गुण दोष को। जैसे मान लीजिए कई बार क्वेश्चन आते थे आरएस मेंस में, जो यूपीएससी है, आईएएस मेंस में, और आपने बीए वगैरह एमए वगैरह किया होगा तो आपने देखा होगा कि जो बड़े क्वेश्चन आपके आते हैं, जैसे बीए एमए में जो बड़े क्वेश्चन आते थे कि 500 वर्ड के अंदर इसका उत्तर लिखना है, तो वो क्वेश्चन के लास्ट में इस तरह से लिखा होता है कि निम्नलिखित इस पर ध्यान देते हुए जो है इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब बहुत सारे बच्चों ने तो कभी ये इसका अर्थ ही नहीं सोचा होगा कि आलोचनात्मक परीक्षण का मतलब क्या होता है। वही अपना जो पूरे 5 पेज वो भर के आ जाते हैं उसमें 500 वर्ड के लिए कि पूरे 5 पेज भरने हैं, बस ये लक्ष्य है। उसमें लास्ट में वो लिख रहा है आलोचनात्मक परीक्षण करते हुए इससे समझाइए। जैसे इतिहास है, इतिहास का कोई भी क्वेश्चन आ गया कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है इसकी सफलता के बारे में या अठारह सौ असफलता के बारे में या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर विचार करते हुए इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो इस वर्ड को तो ज्यादा स्टूडेंट जो है वो गौर ही नहीं करते थे कि ये कहना क्या चाहता है। आलोचनात्मक परीक्षण, इसका मतलब होता है गुण और दोष दोनों, वो होती है आलोचना। तो जैसे मान लीजिए किसी का कोई सिद्धांत है मनोविज्ञान के, जैसे आपने सिद्धांत पढ़े, सिगमंड फ्रायड का सिद्धांत आ गया, जीन पियाजे का सिद्धांत है, तो ये तो चलो मान लीजिए नॉर्मली इन जो रीट वगैरह एग्जाम या इनमें जैसे इतना वो नहीं पूछता कि गुण दोषों पर चर्चा करो या इन पर इसका क्या दोष है कैसे नहीं, लेकिन जिसके मान लीजिए बीए है, एमए है, अब उनमें साइकोलॉजी अगर किसी का रहा है विद्यार्थी का, तो वहां सिगमंड फ्रायड का जो सिद्धांत है उसके गुण क्या क्या है, यानी गुण से मतलब उसका योगदान क्या क्या है मनोविज्ञान में, और दूसरा उसके दोष क्या क्या है, तो वो दोष भी आपको लिखने पड़ते हैं। तो वो होता है आलोचनात्मक परीक्षण। तो इसमें व्यक्ति किसी वस्तु घटना के बारे में सोचते समय या किसी समस्या का समाधान करते समय प्रत्येक उपाय के गुण और दोष दोनों को परखता है, दोनों के बारे में सोचता है, विचारता है, मंथन करता है और उसके बाद ही वो अंतिम निर्णय लेता है। तो यह हो गया आलोचनात्मक तर्कणा। इसके बाद में आता है सादृश्यवाची तर्कणा। बहुत ही सिंपल है, इसमें उपमा के आधार पर तर्क वितर्क करते हुए चिंतक किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है। अब उपमा के आधार पर कैसे, इसमें एक फेमस उदाहरण आता है रानी लक्ष्मीबाई वाला उदाहरण।
तो ये कई एग्जाम में भी पूछा गया है, ये उदाहरण है क्या आपको समझाऊंगा अभी। और जो बुक्स आती है, मानक किताबें, ऑथेंटिक पुस्तकें, तो वहां ये इस तरह के उदाहरण दिए हैं, डायरेक्ट कई बार ये उदाहरण आपसे पूछ लेता है। रानी लक्ष्मीबाई वाला उदाहरण क्या है? इसमें यह है कि जो रानी लक्ष्मीबाई है वो महाराणा प्रताप के समान वीरांगना कैसे थी? क्या बोला मैंने कि रानी लक्ष्मीबाई जो है वो महाराणा प्रताप के समान वीरांगना कैसे थी? तो इसके लिए समाधान के लिए छात्र ये सोच सकता है कि जो रानी लक्ष्मीबाई है उन्होंने अंग्रेजों से हार नहीं मानी थी, और इधर महाराणा प्रताप ने अकबर के सामने या मुगलों के सामने जो है वो कभी भी हार स्वीकार नहीं की, संघर्ष का रास्ता अपनाया। तो इस रूप में आप इसको ले सकते हो उपमा के आधार पर। तो कोई कहे कि रानी लक्ष्मीबाई जो है वो महाराणा प्रताप के समान कैसे वीरांगना थी या क्या समानता थी, तो आप कह सकते हो कि रानी लक्ष्मीबाई जो है उन्होंने भी कभी जो है अंग्रेजों के सामने हार नहीं मानी, उनकी अधीनता स्वीकार नहीं की, और उसी प्रकार से महाराणा प्रताप है उन्होंने भी कभी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की। तो इस तरह से यह है उपमा के आधार पर, और ये फेमस उदाहरण है और इनसे मिलते जुलते उदाहरण आपसे कोई भी एग्जाम में पूछ सकता है। तो ये पॉइंट जो है आप इनका ध्यान में रखिएगा। इसके बाद में आता है तर्कणा के महत्वपूर्ण कदम या सोपान, important steps in reasoning. Argument भी लिखा सकता है, जैसे जो रीट का सिलेबस है इंग्लिश में टर्म इस्तेमाल किया Argument, तो इनको ऐसे मत सोचना कि Argument क्या है या Reasoning, वो एक ही चीज है। तो अब यह है तर्कणा के महत्वपूर्ण कदम या सोपान कौन से हैं। सबसे पहला है समस्या की पहचान करना, दूसरा है आंकड़ों का संग्रहण, तीसरा है अनुमान पर पहुंचना, चौथा है अनुमान के अनुसार प्रयोग करना, और पांचवा है निर्णय करना, जो फाइनल जो आपने निष्कर्ष निकालना है। तो ये स्टेप चरण है इसके, ये भी आपसे पूछ सकता है, और कौन सा चरण पहले है कौन सा बाद में है ये आपसे पूछ सकता है, तो इस चीज का आप ध्यान में रखिएगा। थोड़ा सा आप इसको सोच करके देखिए कितने आसान है। सबसे पहले है समस्या की पहचान करना। अब जैसे मान लीजिए आप किसी डॉक्टर के पास में गए, कोई आपकी दिक्कत है, अगर आपके पेट में दर्द है, अब आपने डॉक्टर के पास में गए कि डॉक्टर साहब मेरे पेट में दर्द हो रहा है, तो डॉक्टर आपसे बहुत सी बातें जो है वो पहले पूछेगा। वो क्या पूछेगा, भाई आप जैसे मान ले खाना क्या क्या खाया, पेट साफ हो रहा है कि नहीं हो रहा, पेट में क्या दिक्कत है, दर्द हो रहा है, किस जगह दर्द हो रहा है, कैसा दर्द हो रहा है, आप सुबह क्या खाया था, रात को क्या क्या खाया था, बाहर का कुछ खाया था, पानी पिया था, इस तरह की चीजें वो कई बार पूछ रहा है। वो क्यों पूछ रहा है? आपने सीधा ही बोला पेट में दर्द है और वो सीधी आपको जो है इस तरह से दवाई लिख के दे देगा? नहीं, वो क्या कर रहा है, समस्या को रिकॉग्नाइज करना।
अब वो पहचान कर रहा है कि आपकी समस्या है क्या, पेट दर्द क्यों कर रहा है, कई कारण होंगे, आपका कोई भी कारण हो सकता है। तो वो बार बार इसलिए पूछ रहा है ताकि वो उस पहचान कर सके, और वो पहचान कर ली तो उसके बाद डॉक्टर जो है वो दवाई आपको लिखेगा। तो ये ध्यान में रखिएगा, सबसे पहले है समस्या की पहचान करना। जब समस्या की पहचान ही नहीं होगी तो फिर निष्कर्ष होगा किस चीज का? तो कितना आसान है सबसे पहले समस्या की पहचान करना, तो उसके बाद ही तो तर्क होगा इस पे। जैसे मान लीजिए इसमें एक बड़ा फेमस उदाहरण और आता है बुक्स वगैरह में जो इसमें सामान्यतः मिलता है कि कोई विद्यार्थी है और उसकी मनोविज्ञान की कोई बुक है और वो बुक उसको मिल नहीं रही, उसको पढ़ना है, उसका एग्जाम है तीन दिन बाद, चार दिन बाद, पांच दिन बाद, अब वो किताब उसको मिल नहीं रही, या फिर जैसे उसके नोट्स हैं कि वो नोट्स गए कहां, मैंने लिखे थे, मेरे रूम में नोट्स थे, कहां गए, अब उसकी उसको मिल नहीं रहा है वो कि उसने किताब या आपके नोट्स जो हैं, खुद के जो नोट्स हैं वो कहां रख दिए। अब ये है समस्या। अब है आंकड़ों का संग्रहण, कलेक्शन ऑफ डाटा। तो इसमें व्यक्ति जो क्या करता है, समस्या के समाधान से संबंधित जो फैक्ट हैं, जो तथ्य हैं, उनको एकत्रित करेगा और इसके लिए वो जो उसकी पहले की अनुभूतियां हैं, पहले के जो अनुभव है, उस चीज का वो सहारा लेता है। जैसे अब यहां मैंने आपको बताया कि उस बालक की जो बुक है वो मिस हो गई, उसके नोट्स या जो भी उस किताब है वो मिल नहीं रही उसको। तो अब वो क्या करेगा, वो ये देखने की कोशिश करेगा कि वो पुस्तक कहां कहां जो है वो हमेशा, मतलब यानी ऐसी कौन सी जगह है जहां जहां उसकी किताब हो सकती थी। जैसे मान लीजिए अब वो सोचता है कि मेरे नोट्स मुझे मिल नहीं रहे, तो अब वो इस चीज को सोचेगा मैं कहां कहां बैठता था, मेरे घर में, मेरे कमरे में। तो अब वो जैसे उसकी अलमारी है उसको ढूंढेगा कि क्या हो सकता है मैंने कभी अलमारी में रख दी हो, या कोई दराज है उसमें देखेगा, हो सकता है मैंने दराज में रख दिए हो। इस तरह से वो कई चीजों पर विचार करेगा। उसके जो कोई दोस्त वगैरह हैं, उसके भाई बहन है, उनसे पूछेगा, भाई हो सकता है मेरी किताब आपने देखी हो कहीं, या उन्होंने काम में ली हो, या कोई फ्रेंड आपके रूम में कभी पढ़ने आया हो, और हो सकता है बातें करते करते उसके आपको नोट्स अच्छे लगे हो और वहां से वो लेके चला गया हो। ये समस्या कई बार विद्यार्थियों के साथ वास्तव में हो भी जाती है। कई बार विद्यार्थियों के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि जैसे उनका दोस्त कोई मिलने के लिए आया, अब आपके रूम पे मिलने के लिए आ गया और वो बैठा बैठा यूं ही बैठा है, देख रहा है आपके नोट्स वगैरह, और अचानक उसने आपके नोट्स देखे psychology के, और उसको नोट्स बड़े शानदार लगे। अरे यार ये किसके हैं? कि यार ये इन सर के हैं और मैं इनसे पढ़ता हूं और बहुत शानदार नोट्स हैं और मैंने बनाए हैं सारे वीडियो देख के। अच्छा अच्छा, अब उसके पास मान लो वो है नहीं, तो अब नॉर्मली तो या तो जैसे कोई सामने बोल देता है कि भाई तेरे नोट्स मुझे दे दे, मैं फोटोकॉपी करा लूं, कुछ क्या करते हैं, बोलते नहीं है, वो साइलेंटली उसके नोट्स जो है अपने बैग में या बुक्स के साथ लेके चले जाते हैं और वो बेचारा बाद में ढूंढता रह जाता है कि मेरे नोट्स आखिर गए कहां। अपने दोस्त को भी फिर बाद में पूछता है, अरे यार मैंने नोट्स रखे थे, तुम कहीं ऐसा तो नहीं गलती से तेरे साथ चले गए हो? तो वो भी क्या करता है, मना कर देता है कि नहीं यार मेरे पास तो कोई नोट्स नहीं है। कई बार इस तरह से भी घटनाएं हो जाती है, तो अपने नोट्स वगैरह का ध्यान रखा करो। तो आंकड़ों का संग्रहण, तो इसमें वो ये चीज ढूंढने की कोशिश कर रहा है कि कहां कहां हो सकती है, उसके नोट्स या किताब जो है कहां कहां हो सकता है। इसके बाद में तीसरा है अनुमान पर पहुंचना। तो अब हर तरह के संभावित आंकड़ों का संग्रहण कर लेता है और किसी ना किसी अनुमान पर पहुंचने की कोशिश करता है। और छात्र जैसे इसमें इस अनुमान पर पहुंच सकता है कि पांच सात दिन पहले उसका दोस्त उससे मिलने के लिए आया था, उससे पहले तक उसको बहुत अच्छे से याद आता है कि उस टाइम तक तो मेरे नोट्स मैंने यहां रखे थे और मैं पढ़ रहा था और एक टॉपिक मैंने निकाल रखा था सिगमंड फ्रायड, और जब से मेरा दोस्त वापस गया है मेरे पास बैठ के चाय पी के, सिगमंड फ्रायड वहीं से गायब हो गया। उसके बाद फ्रायड के बाद मुझे कुछ दिखा नहीं। इसका मतलब वो मेरा दोस्त, जैसे मान लीजिए उसका नाम है रामलाल, वो कहेगा साहब वो रामलाल आया था और वो पक्का मुझे सौ परसेंट मैं श्योर हूं वो रामलाल ही नोट्स लेके गए हैं मेरे। तो वो फिर इस चीज पे श्योर हो जाएगा, हाँ पांच दिन पहले रामलाल मेरे कमरे पे आया था, उसने कहा भाई चाय की इच्छा हो रही है, मैं चाय बनाने चला गया और रामलाल ने मेरे साइको के नोट्स गायब कर दिए। तो ये या हो सकता है मिस्टेक से, मैं एक नॉर्मली यूं बता रहा हूं, हो सकता है मिस्टेक से कोई कॉपी वगैरह नोट्स रख रहा हो, भाई उसको लगा हो अच्छा ठीक है मिलते जुलते से मेरे वाले से हैं, कॉपी गलती से बैग में डाली हो, तो उसको याद आ जाता है, या फिर उसने खुद खुद ने भी उसको दिए हो और बाद में खुद भूल गया हो कि मेरे नोट्स मैंने कहां रखे थे, तो वो एक अनुमान पे पहुंच जाता है कि हाँ हाँ मैंने मेरा दोस्त जो है उसके पास में नोट्स है और सात आठ दिन पहले मैंने उसको दिए थे। अब अनुमान के अनुसार प्रयोग करना, to do experiment according to inference. तो इसमें जैसे मान लीजिए मैंने उदाहरण आपको बताया था, तो अब वो क्या करेगा, उस अपने उस दोस्त के पास जाएगा, रामलाल के पास। अब रामलाल ने अगर बता करके नहीं लिया है तो रामलाल उसको देखते ही झेंप जाएगा, अरे यार ये कैसे आ गया, इसको कुछ मालूम तो नहीं हो गया। और अगर बता के गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आप रामलाल के पास में गए और, और रामलाल भाई कैसे हो, कैसा आप बिल्कुल बढ़िया। यार रामलाल तू पांच सात दिन पहले मेरे रूम पे आया था, आया था यार, उसके बाद से मेरा सिगमंड फ्रायड गायब है, जीन पियाजे भी गायब है। क्या गायब कैसे, क्या तू मेरे नोट्स लेके गया था ना? अरे यार मिस्टेक से आ गए, ये ले, ये रहे तुम्हारे नोट्स। तो फिर लास्ट में जो है उसके बारे में वापस उस अनुमान के अनुसार वो उसका प्रयोग करेगा, यानी अपने दोस्त के पास जाएगा, उससे पूछेगा, फोन है तो फोन पे पूछ लेगा, और फिर फाइनल जो एक निष्कर्ष पर पहुंच जाएगा कि अच्छा ये रहे मेरे नोट्स, यहां मुझे मिल गए। उसके जाकर के उसके घर गया, उसको उसके नोट्स मिल गए, तो उसकी समस्या का समाधान हो गया।
और अगर मान लीजिए उसको लगता है कि हो सकता है मैंने मेरे दोस्त को दिए हों, और वहां जाकर उसको पता चलता है कि नहीं नहीं उसको उसने नहीं दिए थे, उसके पास नहीं है। अब वो वापस से कोई नया अनुमान करेगा, फिर से भाई फिर से एक नए नया अनुमान पर पहुंचेगा, फिर उसके अनुसार फिर उसके अनुसार प्रयोग करना और फिर फाइनल निष्कर्ष तक आना। वो भी अगर उसका सटीक नहीं बैठा, फिर वो फिर से कोई तीसरा अनुमान करेगा कि फिर कहां हो सकती है मेरी किताब या मेरे नोट्स, फिर वो प्रयोग करेगा और लास्ट में वो किसी निर्णय तक पहुंचता है। तो ये है तर्कणा के महत्वपूर्ण कदम या सोपान। और जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं एक एक वर्ड में जान है इसको, मतलब जो मैं पढ़ा रहा हूं 99% चांस ये है कि आपके एग्जाम में अगर तर्क से जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन आएगा तो वो जो मैंने आपको वीडियो लेक्चर पढ़ाया है इससे बाहर नहीं आएगा। 99% चांस यही है। बाकी तो 1% तो किसी भी चीज की गारंटी कभी होती नहीं है कि इससे बाहर तो कुछ आ ही नहीं सकता, ऐसा तो है ही नहीं। लेकिन हाँ, पिछले वर्षों के पेपर सही मैटर, मानक मैटर, मतलब जो यहां पर आपके सामने जो भी लिखा हुआ है इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, यह सब सटीक और सही मैटर है। तो इसके बाद में फिर एक और आता है कि शिक्षा मतलब जो उसमें क्या योगदान होता है। तो देखिए योगदान है ही बच्चों के सामने जो है उनके माता पिता या जो शिक्षक हैं तो उनको कुछ ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करते रहना चाहिए ताकि बच्चा जो है वो सोचे, विचार करे, उसकी तर्क करने की क्षमता बढ़े। बच्चे के सामने कई समस्याएं रखी जाती है कि भाई चलो इसको समाधान करो, तो बच्चा उस पर सोचे, विचार करे और फिर निष्कर्ष पर पहुंचे। अब जैसे मान लीजिए मैं अगर कोई भी वीडियो के माध्यम से कोई भी अगर पेपर, टेस्ट पेपर लूं तो सामान्यतः विद्यार्थी आसान क्वेश्चन जो होते हैं वो उसको बहुत अच्छे लगते हैं, जहां उसको सोचना नहीं पड़े। अगर मैं सोचने वाले क्वेश्चन दे दूं तो फिर वो बड़ी उनके समस्या हो जाती है और फिर धीरे धीरे विद्यार्थी क्वेश्चन करना ही बंद कर देता है। चाहे आप कहीं भी देख लेना, जैसे मान लीजिए जो क्वेश्चन बहुत ज्यादा इजी पूछते हैं, या यूट्यूब पे मान लीजिए किसी का कोई वीडियो है और वो क्वेश्चन बहुत ज्यादा इजी इजी पूछते हैं, तो वो देखने वालों की भी संख्या उतनी ही ज्यादा होती है, क्योंकि उनको लगता है कि ये तो हमको आता है। लेकिन जहां भी उनको सोचना पड़े, जहां भी विचार करना पड़े, वहीं से विद्यार्थी पलायन कर जाता है। 90% विद्यार्थी जो हैं वो पलायन कर जाते हैं, वो इतना विचार नहीं करते कि मैं इस एक पॉइंट पर सोचूं, मुझे सरल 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 जो है बस वो पूछूं, ताकि मेरे मन में एक झूठी संतुष्टि रहे कि हाँ मुझे सब कुछ आता है। ये झूठी आत्म संतुष्टि जो है ये बहुत महंगी साबित होती है। तो ये चीजों का थोड़ा आप ध्यान में रखिएगा। तो शिक्षा में योगदान ही योगदान है बच्चे का, अब वो कोई भी किस तरह से भी पूछ सकता है। तो मेन मेन चीजें यही हैं।
तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने क्या देखा? तर्क, तर्कणा, Reasoning, Argument सब एक ही नाम है। इसके बाद ये एक प्रकार का वास्तविक चिंतन ही है, मतलब क्या है, चिंतन ही है ये एक तरह का। व्यक्ति तर्कणा के माध्यम से अपने चिंतन को क्रमबद्ध बनाता है, निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचता है तर्क वितर्क के आधार पर। फिर रेबर का हमने देखा, तर्कणा के दो अर्थ बताए थे, एक सामान्य अर्थ, एक विशिष्ट अर्थ। ले दे के रेबर की बात का सार यह है कि किसी घटना या विषय के पक्ष विपक्ष में तर्क करते हुए एक परिणाम पर पहुंचना। उसके बाद टेबल लैंप वाला मैंने आपको उदाहरण बताया था। इसके बाद में तर्क में तीन बिंदु बताए, चिंतन की प्रक्रिया है, क्रमबद्धता होती है और पक्ष विपक्ष में तर्क करते हुए एक निर्णय तक पहुंचता है। इसके बाद मैंने आपको तर्कणा के प्रकार बताए, काइंड्स ऑफ Reasoning, Argument, निगमनात्मक, आगमनात्मक, आलोचनात्मक और सादृश्यवाची। अब इसमें निगमनात्मक तर्कणा जो होती है उसमें क्या होता है यह आपको बता दिया। पहले से ज्ञात नियमों और तथ्यों के आधार पर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचना, यानी सामान्य से विशेष। आगमनात्मक है एक तरह से विशेष या सामान्य का उदाहरण है। मेन बात ध्यान में रखनी है कि इसमें दिए गए तथ्यों में अपनी ओर से एक नया तथ्य जोड़ा जाता है। फिर आलोचनात्मक तर्कणा, किसी विषय या वस्तु या समस्या के गुण दोष दोनों को देखना, और सादृश्यवाची उपमा के आधार पर, किसी से समानता के या तुलना के आधार पर हम कोई निष्कर्ष पर पहुंचते हैं तो उस प्रकार से। जैसे रानी लक्ष्मीबाई वाला मैंने उदाहरण बताया कि ये महाराणा प्रताप के समान ही कैसे वीरांगना थी या क्या समानता थी, तो फिर हम कहते हैं कि इन्होंने भी कभी जो है वो अंग्रेजों अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार नहीं की और महाराणा प्रताप ने भी कभी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की। तो इस प्रकार से ये चार ही तर्कणा है, चार ही तर्क आपको पढ़ने हैं। तर्कणा के महत्वपूर्ण कदम, सोपान, स्टेप कौन कौन से हैं? समस्या की पहचान, आंकड़ों का संग्रहण, अनुमान पर पहुंचना, अनुमान के अनुसार प्रयोग करना और निर्णय करना। और कई स्टूडेंट कहते हैं सर इनमें शॉर्ट ट्रिक वगैरह भी बताया करो। देखिए ये चीजें अब इतनी कॉमन है, इनमें ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ती। या चरण में आप जैसे कैसे भी प्रयोग, कोई भी आप चीज जोड़ सकते हो कि समस्या आई, आंकड़ों से कर लीजिए कि समस्या आई, आई से आ से आंकड़े, तो समस्या आई तो अनु ने प्रयोग के आधार पर निर्णय लिया कि भाई इसके चरण कैसे कैसे हैं। तो ये नाम तो आपको याद होते हैं, तब आपके जो शॉर्ट ट्रिक है वो काम आती है कि समस्या आई तो अनु ने, तो अनुमान हो गया तीसरे चरण में अनुमान, अनु ने प्रयोग के आधार पर क्या लिया, निर्णय लिया। बस इस तरह से आप बना लीजिए, कैसे मर्जी है जचे जैसे बनाओ, हजारों ट्रिक होती है। तो ये वाला टॉपिक जो है ये आपका क्लियर होता है और इसको दो चार बार आप रिवीजन कीजिए, पढ़िए, तो कोई भी क्वेश्चन आपका इसमें से गलत नहीं होगा। और एक बार भी वीडियो आपने अच्छे से सुन लिया, दोबारा देखने की जरूरत नहीं है आपको, इतने सरल टॉपिक हैं ये। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।